मित्रो नमस्कार आज आपके सामने आया हूँ आपके सामने लाइव में आया हूँ लेकिन क्रने को जरा थोड़ा दिल में ये हो रहा है कि आज मैं बहुत ही गंभीर सब्जेक्ट पे मैं आपके सामने आया हूँ हा मित्रो वो जो है वीर जवान अपनी देश के लिए कुर्बान करने वाले मित्रो वीर जवान अपने देश के लिए कुर्बान करने वाले बड़े बड़े महा युद्द से लेके युद्द तक जितने वाले बड़े युद्ध से लेके महा युद्ध तक जितने वाले दोस्तो आज हम सरहद पर जो लड़ते है सरहद पर जो लड़ते है मैं उन जवानों की बात नहीं कर रहा हूँ आपके सामने लेकिन आज मैं जो आपके सामने जो बात कर रहा हूँ जो हमारे वाइरस के साथ लड़ते है पुरे हिंदुस्तान की रक्षा करने के लिए जो आज दीन रात बत्तिस बत्तिस गंटा जो हॉस्पिटल में काम कर रहे है ऐसे डॉक्टर, नर्सेस, मेडिकल स्टॉप जिने मैं एक सोल्जर कहूंगा ऐसे सोल्जर को मेरा, ऐसे डॉक्टर, नर्सेस, मेडिकल पुरे श्टॉप को मेरा त्रिवार सेलुट है, नमश्कार है, प्रनाम है हाँ दोस्तों, क्या चल रहा है अभी जान की परवाना करते हुए हमारे डॉक्टर जो नए नए डॉक्टर है पुराने डॉक्टर तो ही है, वो मुरब्भी डॉक्टर तो है लेकिन जो अभी अभी नए नहीं, अम्बी विसमें से निकले है जो साल साल भर एक साल का ट्रेनिंग उनका जो रहता है साब सभी लगे है, उनके घर वाले उधर परिशान है अरे बाबा जड़ा तुम संभाल के करो अज उनके लिए ही मैं आज आपके सामने आया हूँ दोस्तो, इस सरकारे बड़ी बात करती है चाहे वो केंद्र सरकार रहो या हमारे राज्य की महराष्ट की सरकार रहो या देश में की कोई भी स्टेट की सरकार रहे दोस्तो, जनता के उपर में आम जनता के उपर मेडिकल इलाज के लिए सरकार खर्चा करती है या आपको पता है या नहीं आप उस पे जड़ा थोड़ा सा स्टड़ी कीजिए थोड़ा दिल ठाम के बैटी है मैं क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि सरकार कितना ज़्यादा खर्चा करती है आप सोज भी नहीं सकते हो हाँ फिर भी आपको लगता होगा कि सरकार इतना खर्चा करती है फिर भी हमें तो हमारे जेव से ही खर्चा करना पड़ता है क्योंकि सरकार को क्या हमारी बहुत चिंता है किदर की भी सरकार रहो बहुत पब्लीक के उपर सरकार है न इसलिए दोस्तों पहले पहले सरकार एक अद्वी के उपर में देड़ रुपिया खर्चा करती थी वन रुपीज फिप्टी पैसा मराथी मदे दीर रुपाया बाद में दो रुपिया और आज आज तीन रुपिया है यह तीन रुपिया प्रती वेक्ती वनली वन सिंगल परसंद त्री रुपीज दोस्तों यह तीन रुपिया आपको क्या लगता है प्रति दियोस के लिए नहीं, एक महिना नहीं, तीन महिना नहीं, छो महिना नहीं, फिर तीन रुपिया का खर्चा यह सरकार एक साल के लिए खर्चा करती है दोस्तों सुन लिजिये, श्रीप वनली वन सिंगल पर्चन, एक आदमी के लिए यह सरकार तीन रुपिया देती है, कितनी बड़ी महरवानी करती है यह सरकार और हम ऐसे सरकार को धन्यवाद मायबाप यही बोलेंगे, तीन रुपिया और यही नित, आम आदमी की आउखात, आम आदमी की कीमत, उनके सामने क्या है? तीन रुपिया है दोस्तों, तीन रुपिया हमारी कोई अहिमियत नहीं, कोई कीमत नहीं एक किडो मकडो की तरह इस दुनिया, इस सरकार के सरकार हमारे को किडो मकडो की तरह देखती है वोट लेने के लिए बराबर हाथ जोडती है और तीन रुपिया एक आदमी के लिए तीन रुपिया देती है पहले तो देट रुपया देती थी, अब तीन रुपया देती है, हाँ दोस्तों, और यही नेता, MLA, MPs, Minister, Central Minister, Prime Minister, इनके लिए, इनके लिए तो तुम कहीं भी जाओ, अरे इंडिया के बड़े हस्पिटल तो छोड़िये, इनके लिए तो आउट आफ इंडिया के हस्पिटल भी बड़े-बड़े है, चाहे करोडो रुपया खर्चा हो जाए, उनके लिए सब है, हमारे लिए तो कुछ भी नह है दोस्तों सुनने जैसा किस्सा है आभी तक भी आपको यह पता नहीं होगा कि पर person तीन रुपया मिलता है सोचिए समझिए कि इलेक्शन के टाइम में यह हमारे को कुछ तो भी दिखाते हैं कई चंद रुपया दिखाते हैं कई जी हजी हजी करते हैं और बाद में हम तुम देखो तीन रुपय के उपर में एक साल में तीन रुपय तुम देते हो हमारे एक मत वोटिंग पर तुम खुर्ची पर मैटते हो और हमें तीन रुपय देते हो यह हमसे खेल नहीं है दोस्तों बताइए आप दोस्तों अभी दूसरी बात में बताता हूं हिंदुस्तान में से हिंदुस्तान में चौर डॉक्टर चौर डॉक्टर में चौर डॉक्टर में से तीन डॉक्टर किसी न किसी किसी न किसी प्रकार के violence मतलब हिंसा हिंसा के शिकार हो चुके है इसका मतलब है जितने डॉक्टर है उसमें से 75% डॉक्टर violence हिंसा के शिकार हुए ही हुए है वापीस इन डॉक्टर के दिल में हमेशा एक डर रहता है क्या पता कहीं अपने से कुछ हो जाए कई थोड़ा सा कुछ हो जाए कम जादा हो जाए तो डॉक्टर के हाथ से मर गया है कोई वार ना करे कोई मार ने डाले और ऐसे इसमें वो डॉक्टर हमेशा एक डर के महोल में रहते हैं दूस्तों मैंने जो आपको यह फिगर बोला है इंडियन मेडिकल असोशियन आई यम यह आई यम दारा जो जो प्रसारीत होता है फिगर जो प्रसारीत हो चुका है वो फिगर मैं आपके सामने रख रहा हूं आप आप इंटरनेट पे जाए इस माई चालेंज इंटरनेट पे आपको दिखेगा कि मैं जो बोड़ों यह फिगर सही है या गलत है अरे भगवान किसने देखा है भगवान किसी ने नहीं देखा है चल रहा है हम पुझा कर रहे है अरे आज जो तुम्हारा भगवान है वो सिर्फ डॉक्टर है डॉक्टर है और डॉक्टर ही है डॉक्टर के सिवा और कोई नहीं है कुछ भी सोचो उसका होस्पिटल ऐसा है उसका वैसा है उसका वैसा है अरे लेकिन आज वो क्या कर रहा है उस उस डॉक्टर के बारे में सोचो जो आज का रियली गौड वो है इतना मेरा जरूर कहना है दोस्तों 2017 में मुंबई में 40,000 से ज़्यादा डॉक्टरों ने अपने रक्षा है तू स्वयम की सुरक्षा के लिए एक बड़ा स्ट्राइक किया था बड़ा स्ट्राइक हो था चड़ो चड़ो बंबई की बात बात में करता हूं दिल्ली के मशूर एम्स इस समस्ता में दो साल में 40 से ज़्यादा डॉक्टर उपर विवीद प्रकार की हिंसा हो चुकी है देख लीजिए ये फिगर आपके सब पूरे समझ में आ जाएंगे दोस्तों वैसा ही गोकी के डेटा के अनुसार मैं क्या बोड़ रहा हूं मित्रो आप गोर की गोर फर्माईए गोको की डेटा के अनुसार हिंदुस्तान में हम आप सभी भारतियों में से मैं हूँ आप है जो भी कोई देखने वाले है या जो भी अपनी जनता है इन दुनिये दोस्तों इन जनता में से 92% लोगों का इन डॉक्टरों के उपर में भरोसा नहीं है इस बात पे भी मेरी शर्त है वो अक्षय कुमार कुछ कहिता है उस पे भरोसा है राम्देव बाबा भगवान है राम्देव बाबा पे भी भरोसा है लेकिन जो डॉक्टर कहिता है डॉक्टर पे भरोसा नहीं है दोस्तों मैं जो बोला एक गोकी संस्ता का रिपोर्ट आए, गोकी के डेटा के अनुसार 92% दुनिया का भरोसा डॉक्टर पे नहीं है, आज पठेल साब के पास में जाएंगे, कोई तुम भी बोलता है पठेल साब से नहीं है, वो उनके पास जाएंगे, वो भाबा के पास जाएंगे, वो महाराज के पाज जाईए अरे जो डाक्टर तुम्हारा तुम्हारा दर्श समझता है सब कुछ समझता है तो आपके लिए खड़ा है आपका उनके उपर में भरोसा नहीं है आज डाक्टर की संक्या कितनी है दोस्तो 1,600 1,600 डाक्टर 1,600 मरीज माप कीजिए 1,600 मरीज पे 2 डाक्टर अरे क्या है क्या डॉर्मेंट क्या कर रही है मोदी जी यह देखिए आज आए लोगडाउन आप बोल देते हो लोगडाउन लोगडाउन दुनिया ने लोगडाउन पकेड लिया लोगों के दिमाग में डर सा डर सी बात हो गई है मेरा तो ये कहना है ये तो नोट बंदी जैसी बात हो गई थी मुदी जी आपका काम मुझे अच्छा लगता है जो मैं अच्छा ही बोलूंगा लेकिन जहां लगता है वो बात मैं बता रहा हूं आज क्योंकि मैं दुसरे पत्रकारों के जैसा नहीं हूँ जो रियल फैक्ट है मैं वही बताऊंगा मैं आपके सामने आपने नोट बंदी कर दिया अट बजे नोट बंदी करने के बाद में सब दुनिया में दर्शत हो गई डर हो गया अरे नोट बंद हो गई हजर की नोट गई पांसो की नोट गई लोट डाउन हो गया वही आप अगर कि भी मिनिमम टेन डेंज का मोका देते थे लोग किरना सामान भी ला के रखते थे जिसको कोई जाना है वो जाते थे जो पैदल जाने से जैसी मोते हो गई है आज ट्रेने क्यों चलो हो गई है मित्रो भाइख खुले हम पुछ रहा हूं यह जो ट्रेन चलो हुई है जो मेरा वतन है जो मेरा गाह है और अगा बाद सोला लोगों की मौत हुई है दोस्तों सोला लोगों की सोला लोगों की मौत के बाद में इन सरकारों की आके कुली है दोस्तों सोला में से तो चार लोगों के पीछे शरीफ अब नहीं आई एक बच्चा भी नहीं है शरीफ लड़की है थोड़ा सोचिए तो 16 लोगों की जो प्रेथ है उनका जो शव है शव लिजाने के लिए बराबर ट्रेन अगर अगर वही आप पहले से कुछ करते तो जब हमने आखों से देखा है आखों से देखा है उसलिए तन मन में आएक लगी है अगर ऐसा कोई हाथसा है का दे बड़े के साथ होता तो क्या होता था दोस्तों आज मुझे एक ही कहना है कि आज मेरा जो सब्जेक्ट है डॉक्टर डॉक्टर को डॉक्टर नर्से स्टॉप को आप मट्रेल दीजिए मंगवाईए उसके अंदर में गर्बड घोटाला भाजू में रखिए अरे लोग मर रहे हैं कि इसमें भी परसेंटेज कितना मिलेंगा क्या मिलेगा यह तुम यह तुम साइड में रखिए अभी क्या हाल चल रहे हैं पूरी करके आपके जनता के सेवड में हजिर हो जाते हैं और 23 ट्वैंटी थी एप्रिल दो हजार बीस तक 96 डॉक्टर 156 नर्सेश जो मित्रो आपके लिए दीन रात शाम दोपर कुछरी देखा और यह लोग आपके लिए हस्पिटल में काम करते थे उस वक्त में आपकी सेवा करते करते हैं 23 एप्रिल बोड़ों में 96 डॉक्टर और 156 नर्सेश इनका रिपोर्ट पॉजिटिव आया हैं दोस्तों बताइए वह आपके लिए उन्होंने कोई वक्त नहीं देखा घर पे बच्चे नहीं देखा मा नहीं देखा बाप नहीं देखा परिवार नहीं देखा दोस्तों और वहां पर क्या हुआ तो खुट पॉजिटिव हो चुके हैं ऐसा इंडियन कॉंसी इंडियन कॉंसील आफ मेडिकल रिशर्च रिशर्च आया है आईसी यम्यार नई नई देली में बीस पांच 20 में 2020 इस टुड़े आज 25 लाग से अधिक लोगों की कोरोना की टेस्टिंग हो चुकी है बीस में मतलब मैं आज की बात कर रहा हूं मित्रों 25 लाग से अधिक लोगों की कोरोना की टेस्टिंग हो चुकी है जो हमारे डाक्टर भाईयों ने आज के तारिक में एक लाग के उपर हिंदुस्तान में कोरोना पाजिटिव के केसेस कमफर्म कर लिये है इसलिए हिंदुस्तान में 3300 लोगों से जादा अपनी जान गवाँ चुके है सिर्फ उसमें कोई साथ साल के उपर के थे ऐसे रही है मित्रों खबर लीजिए आपके समझ में आएगा बीते 24 घंटों में बीते 24 घंटों में 108,000 लोगों के स्वैब टेस्टिंग हो चुकी है महाराष्ट में 37,000 31,000 के उपर दिल्ली में 10,500 के उपर गुजरात में 12,000 के उपर तामिल लाडू में 12,000 के उपर में है यूपी में 5,000 के आसफास में है यंपी 5,670 लगातार फिगर की बडोत्री हो रही है डॉक्टर और सास्त कर्मी इनके उपर में हमले हो रहे दोस्तों आपकी जान बचा रहे है आपके लिए दीन रात लगे है और आप उन पे हमले करते हो मुम्बई में एक प्रसिद्ध और फेमस हास्पिटल हास्पिटल में दो नर्सेस जो बहने अपनी जिस हौसीन सोसाइटी में रहती थी उनको वो सोसाइटी वाले ने इंट्री नहीं दिया मतलब प्रवेश नहीं दिया प्रवेश नहीं दिया क्यों नहीं दिया दोस्तों अरे इनको करोना हो चुका है क्या है दोस्तों अरे मराठी में कहावत है इते करा इते भरा अनि इते मरा आपके लिए वो जान दे रहे हैं और आप उनको बोड़ रहे हैं हमारे सोसाइटी में आना नहीं है उन नर्सों के साथ में दूर व्यवार किया गाली गलोच हुई ऐसी घटना यह कोई मुंबई की नहीं है पुरी देश वर में हो रही है अधिकतर महराश की सामने आ रही है कुछ बेशरम बेखल लोगों ने जो जाच करने के लिए जो टीम गई थी उसी टीम के उपर में फत्रे मारे लकड़ी के छोटे छोटे डंडे फेक के मारे किसी ने वो बरतन फेके मार पीट किये गाली गलोच किया इतना ही नहीं दोस्तों कुछ लोग अपना छोटा मोटा हतियार लेकर उस टीम को मारने के लिए आए पागलों की तरह उनके पिछे दोड़ रहे वो आगे दोड़ रहे और यह पिछे दोड़ रहे उन मुर्कों ने हतियार से भी हमला करने की कोशिश किये फिर भी इतना होने के बावजुद उस टीम को उपर वाला लंबी उमर दे भगवान उनके हर संकट से उन्हें दुर रखे क्योंकि फिर से दुसरे दिन अपने काम पे हजिर हो गए दोस्तों अरे जब तुम्हारी जानी सलामत निता इसे वक्त में आता कोन है मैं आपका वक्त ले रहा हूं लेकिन मुझे आज सज बोलना है क्योंकि भगवान किसीने नहीं देखा है मैंने तो जो मैं खुद कांति कुमार जैन मैं जो भगवान देख रहा हूं इन ही डॉक्टर के होगे वो श्टाप को हम देवदूत कहिना चाहिए इतना होने के बाद भी आप लोग आगए आपको जान की फिकर है यह नहीं कि कमाल है आपकी जिनोंने आप जी सचमुच आपके माबाप ने क्या संस्कार दिया है दोस्तों आपको मैं सेलिट करता हूं आपको कुछ पागल बप्तमेज मुर्ख और बेशरम विशेश कर इन इन मुर्खों ने महिला स्टॉप जो हमारी माता बहने है जो इलाज करके ठीक करने की कोशिश कर रहा है उनके सामने जान बुचके गंदे इशारे करना जान बुचकर नंगा होना नंगन होकर घुम रहे हैं तो क्या तरीका है ये मैं तो सरकार से अपील करता हूँ ऐसे बत्तमीजी को लीजिए जैसे आप कर्फी में बाहर डंडा मारते हैं डंडा नहीं वही पर डंडे से उसको उल्टा पाल्टा कर दीजिए मा बैनों के इश्डख के साथ में खेलनी की बात करते है मैं अपने जोश पें जोश पें कहि रहा हूँ आज में सरकार को अपील कर रहा हूं दोस्तो अभी मैं अपना आज का सब्जेक्ट खतम करते करते दो मिट में ही एक कुछ बात कहना जाता हूँ ताइवान ताइवान देश ने अब तक हिंदुस्तान के हमारे डॉक्टर नर्सेस एवन स्टॉप के लिए दस लाख मास डोनिट किया है दस लाख दस लाख दोस्तों नॉट जोक यहां तो क्या है कुछ-कुछ देता गन अपने पचास सो थैली लेने की और उसके फोटू लेने के और फोटू देने के है ऐसा नहीं है दस लाख मास डोनिट किया है उपर वाला वो सरकार को लंबी उमर दे दिल से कह रहा हूँ जन्वरी दो हजार बीस में हिंदुस्तान में कुल मिला के पौणे तीन लाख किट्स अपने हैं पर थी अवेलेबल थी जो इंपोर्ट की गई थी आज हमारे पास करीब करीब सोला लाख सोला लाख किट्स अवेलेबल है पर डे अपने हिंदुस्तान में दो लाख पी पी ए पी पी ए के किट्स तैयार हो रहे हैं मुझे लगता है कोई जो भी कोई कीट्स है जिससे डॉक्टर स्टॉप के इनको बिल सके हैं आज एक कीट्स की सक्त जरूरत है लेकिन इसके अंदर में सरकार तो करने को तैयार है कुछ अफसर कुछ अधिकारी वर्ग है लोग मर रहे हैं लोग आज कौन से स्टेज पे हैं अरे वो तो देखो जिसे मराठी में कहते हैं कि मेलेला मुर्द्या चा टाडू वर्च लोनी खाया है खाना साथ ही काई लोग का बसने ले आए अरे ये छोड़ो खाली आता है और खाली आत जाने वाले हैं मित्रो मैं आज आपसे दोनों हाथ जोड़के एक विंति करता हूं मंदिर तो बंद है सब कुछ बंद है गुरुद्वारा बंद है सभी बंद है वहां जाके पैसे डालने के बजाए सरकार ने कुछ ऐसा कि आइसे आपने वह पैसे जमा कीजिए और वही पैसों से हर गाव गाव में एक हॉस्पिटल के लिए अपना हेल्प दीजिए क्योंकि यह हॉस्पिटल हमारे परिवार हमारे हमारे भाईजन परिवार जन रिष्टे वाले उनको आगे चलके काम आने वाला है मुझे किसी सरकार के बारे में नहीं बोलना है एक लाग करोड और देड़ लाग करोड और वो ट्रेन जा रही है एक ट्रेन से हमारा कुछ नहीं होता है आज अगर हस्पिटल हमारे होते तो आज यह वक्त नहीं आता था वक्त नहीं आता था कि बस मुझे इतना ही काई ना चाहता हूं मैं जो बोल रहा हूं मेरी अंतरभावना से बोल रहा हूं कि मैं किसी का किसी एक पार्टी का नहीं हूं मैं सच्चा ही जो है मैं सच्चा ही से सच्चा ही आपके सामने रख रहा हूं आज दुनिया के लिए भगवान श्रीफ डॉक्टर है दोस्तों इन डॉक्टर के साथ में खिलवार्ड मत किजिए उपर वाला देखता है देर है लेकिन अंदेर नहीं है परस इतना ही कहना चाहूंगा और मैं सरकार से गुजारिश करता हूं कि इनको जल्द से जल्द जितना भी जो इनको जो किट्स लगते है वो किट्स दीजिए अगर डाक्टर सेफ है तो हम सेफ है बस इतना बोलके मैं विराम करता हूं धन्यवाद नमस्कार